नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। इस समय फील गुड का मौसम है। बहुत ही अच्छी अच्छी तस्वीरें, सुंदर सुंदर तस्वीरें आपको हमको देखने को मिल रही हैं सौजन्य प्रधानमंत्री narendra modi जी। वह गए टाइगर रिजर्व बांदीपुर और उसके बाद देखिए पूरे मीडिया में एक मंत्री, दूसरे मंत्री, सारे मंत्रालय उनकी खूबसूरत फोटो को ट्वीट कर रहे हैं, हम तक आप तक पहुंचा रहे हैं। इसी क्रम में याद दिलाती हूं आपको, 12 मार्च को मोदी जी कर्नाटक भी गए थे। कर्नाटक में धारवाड़ में आईआईटी कैंपस का उद्घाटन किया था। जानते हैं कितनी लागत आई थी इस पूरे प्रचार में? सिर्फ और सिर्फ 10 करोड़ के करीब, 9.49 करोड़ रुपए खर्च किए गए थे इस उद्घाटन आयोजन पर। अब आप समझ ही सकते हैं कि हमने आपने जो फील गुड फोटोज देखी, उनकी कहानी, उनकी कॉस्ट कितनी रही होगी। दोस्तों, आइए ये फील गुड दूसरे ढंग से महसूस करते हैं। आपको भारत का यह नक्शा दिखाई दे रहा है और गाय, हिंसा और नफरत दिखाई दे रही है। यह नक्शा अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। इसमें कई राज्य हमने अभी छोड़ दिए हैं। इसमें अभी हमने तेलंगाना नहीं मार्क किया है। इसमें हमने कई और राज्यों पर जानबूझकर फोकस नहीं किया है। वजह बहुत साफ है। यह बता रहा है कि भारत में जमीन पर किस तरह, कितने अधिक बड़े पैमाने पर नफरत परोसी जा रही है, नफरत फैलाई जा रही है। और ये महज इत्तेफाक नहीं है। देखिए मोदी जी की यह तस्वीर भी आप देखिए। इस तस्वीर में वह ईस्टर पर चर्च जाते हैं और बताते हैं कि सद्भाव की जरूरत है। सही बात है मोदी जी, सद्भाव की जरूरत है, सारे धर्मों में प्रेम रहना चाहिए, यही भारत की विरासत है। लेकिन देखिए ना, यही आपका uttar pradesh, यही uttar pradesh, इस uttar pradesh में पिछले 3 सालों में अनगिनत पादरियों की गिरफ्तारी हुई। हर जगह छापा पड़ता है, एक के बाद एक मीडिया खबरें आ रही हैं, बता रहे हैं कि किस तरह से सुनियोजित ढंग से ईसाइयों पर हमला होता है, चर्च में हमला होता है। मध्य प्रदेश भी पीछे नहीं है। तो मोदी जी की वह तस्वीर और यह तस्वीर दोनों साथ-साथ देखनी है। दोस्तों, यह नक्शा बहुत कुछ कह रहा है और बता रहा है कि जमीन पे जो नफरत फैलाई जा रही है वह कितने बड़े पैमाने पर उसके पीछे की साजिश रची जाती है। सबसे पहले ध्यान आपका जाना चाहिए uttar pradesh.
यह प्रदेश, यहाँ से जो खबर आई है, खबर वो हम तक पहुँच पाई है, यही बहुत बड़ी नियामत है। यहाँ पर पता चला कि आगरा में, आगरा का एक थाना है गौतम नगर में, वहाँ पर रामनवमी को खराब करने के लिए, वहाँ पर सांप्रदायिक तनाव पैदा करने के लिए गोकशी की गई, गाय की हत्या की साजिश की गई। और देखिए, पुलिस की विवेचना हुई, खुलासा हुआ। शुरू में जैसा कि होता आया है, हर मामले में होता है, पुलिस ने दो मुसलमानों को गिरफ्तार किया। लेकिन अब जो सच सामने आया है वह चौंकाने वाला है। उस सच से यह पता चलता है कि यह गोकशी की घटना दरअसल अखिल भारतीय हिंदू महासभा के पदाधिकारियों ने की थी। uttar pradesh पुलिस ने हिंदू महासभा के राष्ट्रीय प्रवक्ता संजय जाट को मुख्य साजिशकर्ता बताया है। बाकी कार्यकर्ता भी इस साजिश में शामिल थे। अब आप देखिए कि रामनवमी पर जिस बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक हिंसा की साजिश रची गई, वजह हम सब जानते हैं क्या थी। वजह थी हिंदू मुसलमानों को लड़ाना, बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक तनाव और हिंसा पैदा करने की साजिश थी। और अगर यह मामला जिन लोगों को शुरुआत में गिरफ्तार किया गया, वे सिर्फ और सिर्फ इसलिए साबित हो पाए कि इसमें कोई मुसलमान एंगल नहीं है, क्योंकि हिंदू महासभा ने जिस बड़े पैमाने पर यह साजिश रची थी उसका खुलासा वहां स्थानीय पुलिस ने किया। और आप देखिए इसकी कवरेज मीडिया कैसे कर रहा है। वह बताने की कोशिश कर रहा है कि दरअसल ये दो धड़ों के बीच की लड़ाई थी। वह यह छुपाना चाहता है तथ्य। इस पे कहीं पर भी बड़े पैमाने पर नेशनल मीडिया न डिबेट कर रहा है, न डिस्कशन ला रहा है, क्योंकि यह साजिश अकेली साजिश नहीं है। दोस्तों, अभी हम बात कर रहे थे uttar pradesh की, और ये जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, ये तस्वीर है झारखंड से, जमशेदपुर से। जमशेदपुर जल रहा है। वजह, एक धार्मिक झंडे के साथ मीट का एक टुकड़ा मिला। मुसलमानों के घर को बड़े पैमाने पर निशाने पर लिया गया, हिंसा फैली हुई है और जो आशंका है उससे लग रहा है कि हिंसा बढ़ेगी। बढ़ाने वाले लोग कौन हो सकते हैं, इसके बारे में हमें और आपको सोचना बहुत जरूरी है। uttar pradesh, झारखंड और बिहार, यही बिहार जो जला रामनवमी के समय। और आप देखिए जिस तरह से रामनवमी के समय यहाँ पर हिंसा फैली, उसका जो खुलासा हुआ है वह सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए काफी है। जिस तरह से वहां गिरफ्तारी हुई, Bajrang dal का नेता कुंदन कुमार जिसने सरेंडर किया और उसके सहयोगी जो पकड़े गए हैं, वह सब बता रहे हैं कि सोशल मीडिया पर कितने बड़े पैमाने पर हिंसा फैलाने, मारने काटने की साजिश रची गई थी। व्हाट्सएप ग्रुप पे तकरीबन साढ़े चार सौ से अधिक सदस्य थे, जिनके बीच यह साजिश रची जा रही थी कि किस तरह से बिहार शरीफ नालंदा को जलाया जाएगा। यह तस्वीर देखिए, याद रखिए तस्वीर बिहार शरीफ की अजीजा मदरसा है ये। पांच हजार से अधिक किताबें, सौ साल से अधिक का इतिहास, सोगरा बीबी का पूरा का पूरा इसमें जो भूमिका थी इस मदरसे को बनाने में ताकि शिक्षा आए, यह साजिशाना ढंग से जलाई गई। बिहार सामने सामने जला और आज देखिए जब दबिश पड़ती है तो इस साजिश का खुलासा होता है। अब देखिए, यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का खांडवा इलाका। यहां पर चोरी के शक में एक मुसलमान नौजवान की पीट पीट कर हत्या कर दी जाती है और तकरीबन इसी तरह से झारखंड में भी मुसलमान नौजवानों को पीट पीट कर मार डाला जाता है। यह सब कुछ एक साथ घटित हो रहा है देश के अलग-अलग भागों में। और दूर क्यों जाना, देश की राजधानी दिल्ली। दिल्ली में करावल नगर में 9 अप्रैल यानी इतवार को यूनाइटेड हिंदू फ्रंट ने पंचायत बुलाई। यहां पर आयोजकों के खिलाफ पुलिस ने मामला तो दर्ज किया है, लेकिन मामला दर्ज यह किया है कि उन्होंने बिना अनुमति लिए यह आयोजन किया, जबकि यह पंचायत सरेआम खुलेआम मुसलमानों के खिलाफ नफरत का ऐलान करती रही। यहां हिंदू राष्ट्र से लेकर love jihad से लेकर सब कुछ नफरत, नफरत और नफरत। आप देखिए कि इसमें यूनाइटेड हिंदू फ्रंट इंटरनेशनल के जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं जय भगवान गोयल, वो क्या फरमाते हैं? वो खुलेआम कहते हैं, देश की राजधानी के बारे में बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिए। वह कह रहे हैं कि उत्तर पूर्व दिल्ली को पहला हिंदू राष्ट्र जिला घोषित करना उनका लक्ष्य है। और तो और वह कहते हैं कि 2025 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के 100 साल पूरे हो रहे हैं और इससे पहले भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना उन्हें पूरा करना है। अब आप देखिए, एक तरफ यह और आप देखिए दूसरी तरफ हरियाणा। हरियाणा के सोनीपत में सांदल कला में namaaz पढ़ रहे हैं लोग, वहां पर कूदकर हिंसा करने पर उपद्रवी ब्रिगेड घुसती है, मारपीट करती है, बड़े पैमाने पर लोगों को घायल करती है। दोस्तों, यह नफरत और झूठ किस तरह से फैलाया जा रहा है, इसकी एक और मिसाल पांचजन्य से मिलती है। पांचजन्य ने लिखा कि मुरादाबाद में एक हिंदू लड़की ने भागकर मुस्लिम लड़के से शादी की और मुस्लिम लड़के ने अपने दोस्तों से उसका रेप करवाया और यहां तक लिखा है कि पंद्रह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हो गया। हैरानी की बात देखिए कि मुरादाबाद पुलिस ने स्थिति बिगड़ रही थी, ट्वीट करके पब्लिक को बताया कि यह सब कुछ फर्जी है, इसमें कुछ भी सच नहीं है। यानी पांचजन्य झूठ फैला रहा था, fake news कर रहा था और ऐसा नहीं कि उसने पहली बार किया हो, गुजरात में भी ठीक इसी तरह से उसने नफरत फैलाई थी। वहां के बारे में कहा था कि सात्विक सोसाइटी में घुसकर हिंदुओं को निशाने पर लिया जा रहा है, उन्हें खाली करने को कहा जा रहा है और उसके बाद गुजरात पुलिस और वहां के मंत्री दोनों बाहर आते हैं और कहते हैं कि यह सब खबर फर्जी है। ध्यान से देखिए इस शख्स को, इन महिला का नाम है काजल हिंदुस्तानी, इनकी गिरफ्तारी हुई है और मामला जो दर्ज किया गया है कि इन्होंने नफरत फैलाई, नफरत फैलाई मुसलमानों के खिलाफ, पब्लिकली कोशिश की कि किस तरह से मुसलमानों को उकसाएं और हिंदू नौजवानों को प्रेरित करें मुस्लिम महिलाओं पर हिंसा करने के लिए। और आप देखिए, यह कम हैरानी की बात नहीं है कि इस महिला को हमारे देश के प्रधानमंत्री narendra modi जी फॉलो करते हैं सोशल मीडिया पर, और जब मामला हाथ से बाहर आता है तब इनके खिलाफ मामला दर्ज होता है। और इसी तरह से हैदराबाद से भाजपा के जो विधायक हैं राजा सिंह, उनके खिलाफ भी नफरत फैलाने का मामला लगातार बन रहा है, लोग बात कर रहे हैं, सब कुछ चल रहा है। और मुझे तो कई बार लगने लग गया है कि जिस तरह से इन लोगों के खिलाफ मजबूरी में ही सही मामला दर्ज किया जा रहा है, और आप देखिए कि दर्ज करने के बाद चाहे काजल हिंदुस्तानी हो या फिर राजा सिंह, इन सब के समर्थन में जो टीम उतरती है, जिस तरह से नफरती भाषा का इस्तेमाल करती है, अपनी ही चुनी हुई सरकारें भाजपा सरकार के ऊपर निशाना साधती है, उससे एक बात लगता है कि स्थिति धीरे-धीरे विस्फोटक हो रही है। तो दोस्तों, एक तरफ दिखाई दे रहा है कि नफरत का कारोबार चारों तरफ फैल रहा है और जब मामला हाथ से बाहर जा रहा है तब कुछ एक आध एफआईआर हो रही है, कुछ लोग पकड़े जा रहे हैं, लेकिन यह महाराष्ट्र के दो नौजवानों की तस्वीर देखिए। ये दोनों रैपर हैं, औरंगाबाद और मुंबई के रहने वाले नौजवान। ये गाना गाते हैं और गाने में किसी भी राजनेता का नाम नहीं लिया इन्होंने। हैरानी की बात यह देखिए, इन्होंने सवाल उठाया बेरोजगारी का, इन्होंने सवाल उठाया कि नौजवान क्यों सड़क पर मारा मारा फिर रहा है, इन्होंने सवाल उठाया जातिगत उत्पीड़न का और निश्चित तौर पे इन्होंने सवाल उठाया नेताओं के भ्रष्टाचार का, कितने करोड़ में लोग बिक रहे हैं, और तुरंत चुटकियों में इनके ऊपर आपराधिक मामला दर्ज हो जाता है। यह भारत की तस्वीर है जो हमें और आपको परेशान कर रही है। और अंत में यह खबर जो टेलीग्राफ में छपी है, अपने आप में भारत का जो पॉलिटिकल सीन है, जो कॉरपोरेट सीन है, उसके बारे में बहुत कुछ कहने के लिए काफी है। ध्यान से देखिए यह खबर, यह बताता है कि किस तरह से मोदी जी के प्रिय उद्योगपति गौतम अडानी जी के पक्ष में जब एनसीपी नेता शरद पवार उतरते हैं, इंटरव्यू देते हैं, तो किस तरह की खदबदाहट होती है। दरअसल यह जो नया जर्नलिज्म है, जो नई पत्रकारिता है, इसकी जीती जागती तस्वीर है यह। और शायद इसीलिए बहुत जरूरी है आप सबका न्यूज़ क्लिक जैसे तमाम संस्थानों के साथ जुड़ना, उसे समर्थन देना। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए खोज खबर न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।